रहे हैं TV1 India News और मैं हूं आपके साथ संतोष पाठक। अभी मैं वर्तमान में सीधी जिले के सीधी संसदीय क्षेत्र के कुबाजार के समीप लगभग तीन मीटर अंदर ग्रामीण क्षेत्र मौजूद हूं। यहाँ पे लोग इकट्ठा हैं। यहाँ जानना चाहूँगा कि चुनाव, लोकसभा चुनाव पूरे देश में होने जा, सीधी संसदीय का यह छोटा सा एक ग्राम पंचायत है। यहाँ लोगों से कि भाजपा सरकार में विकास कार्य हुए हैं और तो इस बार जनता जा रही है। क्या नाम है चाचा आपका?
राम प्रकाश।
क्या मरमा लोकसभा चुनाव
होगा ठीक है दादू।
किधर जा रहा है इस बार बताइए? भाजपा मोदी सरकार आ रही है या तो इंडिया अलायंस कांग्रेस पार्टी आ रही
कार बदल से कमलेश्वर पटेल है।
है? अच्छा, कमलेश्वर पटेल जी हैं।
हाँ।
तो क्या लग रहा है इस बार मोदी आदि के सामने कमलेश्वर पटेल जी जी मार सकते हैं? एक मजबूत प्रत्याशी यहाँ के।
हाँ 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 मज़बूत हाँ बढ़िया बढ़िया है जीत जाएगी।
क्या नाम है आपके?
अभिषेक शुक्ला।
क्या हाल चाल है शुक्ला जी?
अच्छे हैं।
लोकसभा चुनाव का माहौल क्या चल रहा है आपके सीधी संसदीय क्षेत्र में?
अच्छा है।
क्या अच्छा है? आप ये बताइए कि भाजपा के डॉक्टर राजेश मिश्रा जी एक तरफ हैं, के नाम पे पूरे देश में चुनाव भाजपा लड़ रही है, और एक तरफ आपके कमलेश्वर इंद्रजीत पटेल जी लड़ रहे हैं सीधी संसद से। कौन हो गए मजबूत प्रत्याशी यहाँ से?
मजबूत देखिए कमलेश्वर पटेल होंगे।
जी।
उनके भी यहाँ विधायक रहते थे। जो भी विकास हुआ है, उनके कार्यकाल हुआ है। पंद्रह साल में बीजेपी कार थी, एक भी हमारे भी आसपास नई बिल्डिंग आपको नहीं कहीं दिखेगी नहीं। जो भी विकास हुआ है इंद्रजीत कुमार के जमाने है।
नहीं तो मोदी बोल रहे हैं, भाजपा सरकार बोल रही है कि गरीबों के लिए अंत की योजना मैं दे रहा हूँ, राशन करके घर से लेकर के आवास से लेकर के हर ना मैं गरीबों तक पहुंचा रहा हूँ।
नहीं, सब का, कागज
अभी आप ये कि आपकी ग्राम पंचायत में कितने लोगों का आवास बन चुका है?
आधे तो दस लोगों को दिए जिसमें है उनका अभी तक अब किस्त नहीं आ रही है। सब दो दो साल से आवास के
मोदी जी बोले थे कि 2020 में हर गांव में हर गरीब का पक्का मकान बन जाएगा।
नहीं, ये तो जुमला है।
आपके ग्राम पंचायत में कितने आवास योजना के अंतर्गत मकान बन गए?
हर प, दस पच्चीस को मिल गया है।
हाँ पाँच सौ।
एक पंद्रह जैसे पंद्रह सौ क्या है, पच्चीस पचास लोगों को मिला और लोग हो गया ऐसे ही हैं।
अगर 1500 की जनसंख्या में तीस लोगों का बना है तो फिर आप ये बताइए क्या उम्मीदें हैं आप भाजपा सरकार?
अब क्या है, बस उनका जुमला है, कागज में हवाई है बस। अच्छे थे।
आपका क्या नाम है भाई?
एक गिरा साहू नाम है मेरा।
क्या हाल चाल है साहू जी? लोकसभा चुनाव
लोकसभा चुनाव के अपने तो कांग्रेस पार्टी रहेगी।
पार्टी पार्टी क्यों रहेगी?
जी कांग्रेस। कांग्रेस भैया यहाँ से जीतेंगे। कांग्रेस पार्टी इसलिए रहेगी कि इंडिया गठबंधन है और हम लोग सब मिलके कांग्रेस पार्टी को वोट देंगे, भाजपा को हराएंगे यहाँ से।
भाजपा सरकार नाराज है इतना।
भाजपा सरकार में कुछ भी काम नहीं हो रहा है हमारे यहाँ।
यहाँ के प्रत्याशी डॉक्टर
देखिए, यहाँ के नॉर्मल बात मैं कर रहा हूँ। यहाँ पे हमारे भाजपा सरकार में साल से एक नहर चल रही, नहर आज तक कंप्लीट नहीं हो पाई है। एक रोड रोड बन रही है, ये रोड साल से भी कंप्लीट नहीं हो पाई है। और एक रेलवे लाइन तो मुआ नहीं हो मिल पाया किसी का, तब पर पीछेगी।
भाजपा की जितनी योजनाएं गरीबों के लिए लाई है, क्या लगता है आपकी उन उन योजना का फायदा गरीबों तक पहुंच रहा है या फिर जुमला?
सब झूठ, सब झूठ है। पूछ रहा है वो बड़े बड़े उद्योग पहुँच रहा है,
आवास योजना शौचालय योजना, नल जल योजना, कोई भी योजना का फायदा।
नहीं पहुँच पा रहा है। पाँच सौ घर है जहाँ वो भी नहीं पहुँच पा रहा है। पाँच सौ घर है तो वो भी नहीं पहुँच पा रहा है। कोई भी योजना नहीं चल के घर घर चलिए देखिए ना, पाँच सौ घर यहाँ पे घूम लीजिए, केवल पच्चीस लोगों का घर बना हुआ है।
बंद है, बंद है, चलिए बंद है, घूम के देख लीजिए।
अभी किसी घर छपाई नहीं, किसी को
क्या नाम है आपका चाचा?
बापू।
क्या है माहौल लोकसभा चुनाव के इस बार?
अच्छा है।
अच्छा है, कांग्रेस पार्टी आ रही है या फिर मोदी आंधी?
कांग्रेस पार्टी।
मोदी आंधी के सामने कांग्रेस पार्टी ठीक पक्का?
बिल्कुल टिक पाए। पक्का।
आपके यहाँ से कांग्रेस के कौन है?
कमलेश्वर पटेल जी हैं।
कमलेश्वर पटेल जी।
जी हाँ।
कमलेश्वर पटेल पूर्व मंत्री भी रह चुके हैं, यहाँ से विधायक भी हैं।
जी हाँ। जी जी।
उनके पिताजी का लगातार एक साल रहा है।
जी जी।
क्या लग रहा है इस बार मोदी आंधी जिस तरीके से पूरे देश में कांग्रेस के अस्तित्व को खत्म कर रही है, तो इस बार क्या लगता है सीधी संसदीय क्षेत्र से कमलेश्वर भैया बाजी मारेंगे?
जी जी हाँ, बाजी मारेंगे।
क्या देखते हैं विकास की नजरिए से, क्या देखते हैं, किस प्रकार
विकास के नज़रिया ये दिख रही कि अभी मंत्री भी थे और विधायक भी थे। उनके पिताजी यहाँ पैंतीस कांग्रेस का कार्यकाल था। पैंतीस साल में वो दस साल मंत्री थे और पच्चीस तो विधायक थे।
जी।
अच्छा काम किए, लोगों से अच्छा तालमेल, अच्छा काम, आना जाना, बैठना, मरे हिराने दुआरे अगने, ये सब आया जाया।
जी। जी। आपका क्या नाम है सर?
मेरा समर बहादुर विश्वकर्मा।
इसका बताइए, लोग चुनाव आने वाले हैं, क्या करते हैं?
मैं ड्राइवरी करता हूँ।
ड्राइवर हैं आप?
जी।
क्या है आप भाजपा सरकार से?
कमलेश्वर को जिताएँगे, भाजपा को अभी तो नहीं बता रहे हैं।
कमलेश्वर पटेल को जिताएंगे?
जी जी।
इतना नाराज क्यों हैं भाजपा से?
अब क्या है सर, परेशान।
क्या पर
परेशानी ये है कि अब न कोई सुविधा है, न तो रही है, न ड्राइवर कोई सुविधा।
अभी ड्राइवर ताल भी किए थे सर खिलाफ, काहे के लिए?
जी जी। यही कि हजार जुर्माना है, दस साल से है, इसीलिए किए थे।
हम्म। तो फिर काहे के लिए इसी हैं आप ड्राइवरों की कानून के वजह से?
हाँ इसी हाँ, इसलिए अब सरकार चेंज है।
तो खाली आप नाराज हैं, ड्राइवर साथी नाराज हैं?
सभी ड्राइवरों सर।
सभी हैं।
जी।
कोशिश करेंगे और लोगों से। क्या नाम है आपका?
अरुण तिवारी।
हरी जी, क्या हालचाल है लोकसभा के क्षेत्र में?
बढ़िया है, हमारे क्षेत्र में बढ़िया है।
पूरे देश मोदी आंधी है, देखें आप, और मोदी आंधी है और मोदी संसदीय क्षेत्र आपके भाजपा प्रत्याशी राजेश मिश्रा।
आपसे एक, एक बात कहें सर, आंधी जो आती है ना, वो क्षणिक आती है, क्षण भर के लिए आती है, आधा घंटा एक घंटा तक भर आंधी नहीं चलती।
जी जी जी। जी। जी।
आंधी अपने सर्वनाश भी छोड़ जाती है, ये भी तो पता हो आपको।
जी। जी जी।
ये जो आंधी है, नकली आंधी, ये हमारे पीछे पड़ रही है, सर्व विनाश छोड़ रही है।
जी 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 जी।
और क्षणिक आंधी जिंदगी भर जो साथ दे, साधारण हवाएं साथ देंगी जैसे अभी चल रही हैं, ये हल्की सुनहरी सुनहरी जो लग रही है अभी, आंधी किसी लगी है, गरीबों को छुप जाते हैं आंधियों में, है ना।
जी। जी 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 जी। जी।
तो भी हमें जरूरी नहीं है, तो आंधी बात न की जाए, वो कोई आंधी नहीं, आंधी क्या है, वो तो पीछे विनाश छोड़ रही है, वो तो हमारे लिए तो कलंक है, आंधी ना ही आए तो बेहतर है, है ना।
जी। जी। जी।
आंधी वांधी की बात छोड़िए,
तो सीधी संसदीय क्षेत्र में यानी आंधी का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा,
नहीं है। आंधी की बात करेगा तो सब अपने पीछे विनाश की कल्पना कर कर रखा है।
इसका मतलब इस बार सीधी संसदीय जी।
अगर आंधी आती है तो समझिए कि आपके पीछे इतना विनाश छोड़ेगी कि आप उसको संभाल नहीं पाएंगे, ये बड़ी बात है।
जी। कमलेश पटेल कांग्रेस के प्रत्याशी हैं यहाँ से, क्या?
देखिए, कमलेश्वर पटेल जी को और सर्वहारा नेता जो थे इंद्र कुमार जी, कोई भी भोपाल चला जाता था इनके घर में ना, तो खाने का कभी नहीं रहता था।
जी। जी।
रहने का सब्जी, आटा, चावल, तेल, रहने की पंखा, कूलर, पूरी व्यवस्था की, पैसा कौड़ी एक एक व्यक्ति को व्यक्तिगत रूप से थे।
जी। जी।
आपके पिताजी का, आपके बाबा जी को वो व्यक्तिगत जानते बता देते थे आप फले के लड़के।
जी।